नमस्कार आपका मेरे चैनल में स्वागत है आज मैं आपको मा ब्रहामरी देवी और सांकम भरी माता के बारे में बताने जा रही हूँ साकम भरी माता दानवा के उत्पास से त्रेस्ट भक्तों ने जब कई बर्षों तक सूखा एवं अकाल से ग्रस्थों कर देवी से प्राथना की तब देवी ऐसे अफ्तार में प्रकट हुई जिनकी हजारों आखें थी अपने भक्तों को इस हाल में देखकर देवी की इन हजारों आखों से नौ दिनों तब लगातार आँसुओं की बारिश हुई जिससे पूरी प्रत्वी पर हर्याली चा गई तथा जीवन रस्थे परिपून हो गया यही देवी सताची के नाम से भी प्रशिद हुई एवं इन ही देवी ने किरपा करके अपने अंगों से कई प्रकार की शाक, फल एवं बनस्पतियों को प्रकट किया इसलिए इनका नाम साकमभरी प्रेशिद हुआ पॉस मास के सुकलपच की अश्टमी दिथी से साकमभरी नवरात्री का आरम होता है जो पॉस पूर्मा पर समाप्त होता है इस दिन साकमभरी जयन्ती का पर मनाय जाता है मानिता के अंसार इस दिन असायों को अन, साक, कच्ची सबजी, फल वजल का दान करने से अतिधिक पुन्य की प्राप्ति होती है वद देवी दुरगा प्रशन होती है देवताओं की साहता के लिए देवी ने अनेक प्रकार अफ्तार लिए ब्रामरी देवी का अफ्तार लेकर देवी ने अरुन नामक देती से देवताओं की रच्छा की बहुत समय पहले की बात है अरुन नामक देती ने कठो नियमों का पालन कर भगवान ब्रहमा की घोर तपस्या की तब से प्रशन होकर ब्रहम देप प्रकट हुए और अरुन से बर मांगने को कहा अरुन ने बर मांगा कि कोई युद्ध में मुझे नहीं मार सके न किसी असससे मेरी मिरत्य हो इस्त्री पुरुस के लिए मैं अवद्य रहूं और नहीं दो वच्चार पैरवाला प्राणी मेरा बद कर सके साथ ही मैं देपताओं पर बिजय प्राप्त कर सकूँ ब्रहमा जी ने उसे यह सारे बर्दान दे दिये बर पाकर अरुन ने देपताओं से स्वर्ख छीन कर उस पर अपना अधिकार कर लिया सभी देपता घवराकर भगवान संकर के पास गए तभी आकास बाणी हुई कि सभी देवी देपता भगवती की उपासना करे वे ही उस देते को मारने में सच्छम है आकास बाणी सुनकर सभी देपताओं ने देवी की घोर तपस्या की प्रशन होकर देवी ने देपताओं को दर्सन दिये उनके छे पैर थे वे चारों ओर से असंक ब्रहमरों से घिरी थी उनकी मुठी भी ब्रहमरों से भरी थी ब्रहमरों से घिरी होने के कारण देवताओं ने उन्हें ब्रामरी देवी के नाम से संबोधित किया देवताओं से पूरी बाद जानका देवी ने उन्हें आश्वस्त किया तथा ब्रहमरों को अरुण को मारने का आदेश दिया पल भर में पूरा ब्रह्मान ब्रहमरों से घिर गया, कोछी पलों में असंख ब्रहमर अतिबलसाली देते अरोण के सरीर से चिपक गए और उसे काटने लगे, अरुन ने काफे प्रेजिन किया लेकिन वे ब्रहमरों के हमले से नहीं बचपाया और उसने प्रांट त्याग दिये इस तरहे देवी भगवती ने ब्रहमरी देवी का रूप लेकर देवताओं की रच्छा की आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए साथी बेल आइकन पर क्लिक जरूर कीजिए जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें धन्यवाद